दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग paynearby में अपना मम्मी पापा भाई बहन का बैंक अकाउंट ऐड करना सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। paynearby में किसी का भी बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए paynearby को ओपन कीजिए और इसमें लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। आपको यहाँ थ्री लाइन पर क्लिक करना है। उसके बाद अपना नाम पर क्लिक करना है। अब यहाँ हमें बैंक पर क्लिक करना है। paynearby में आप मैक्सिमम तीन बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ ऐड बैंक अकाउंट पर क्लिक करना है। इसमें अपना बैंक अकाउंट नंबर फिल करना है। अगर आप अपने मम्मी पापा भाई बहन या किसी का भी बैंक अकाउंट ऐड करना चाहते हैं तो उसका अकाउंट नंबर यहाँ फिल करना है। उसी अकाउंट नंबर को दोबारा से यहाँ फिल करना है। नेम ऑफ अकाउंट होल्डर में अपना नाम फिल करना है, जैसा कि आपके पैन कार्ड में है। अगर आप अपने मम्मी पापा भाई बहन या किसी का भी बैंक अकाउंट ऐड करते हैं तो उसके नाम के जगह पर अपना नाम फिल करना है। यहाँ से अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना है। इसमें अपना correct IFSC code fill करना है। सारा डिटेल केयरफुली फिल करने के बाद सबमिट पर क्लिक करना है। अगर आपने अपना बैंक अकाउंट ऐड किए हैं तो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ फिल करना है। उसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करना है। हमारा बैंक अकाउंट सक्सेसफुली ऐड हो गया है। अब हमें डन पर क्लिक करना है। अब हम इस बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने अपना मम्मी पापा भाई बहन का बैंक अकाउंट ऐड किए हैं तो आपका बैंक अकाउंट ऐड करने का रिक्वेस्ट सबमिट हो जाएगा। अब हमें बैक आ जाना है। आप देख सकते हैं हमारा बैंक अकाउंट ऐड करने का रिक्वेस्ट सबमिट हो गया है। अब हमें एक से दो दिन तक वेट करना होगा जब तक कि हमारा बैंक अकाउंट अप्रूव ना हो जाए। बैंक अकाउंट अप्रूव होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। आपको इस एरो पर क्लिक करना है। आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ फिल करना है। उसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करना है। हमारा बैंक अकाउंट सक्सेसफुली ऐड हो गया है। अब हमें डन पर क्लिक करना है। अब हम इस बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए हमें होम पेज पर आ जाना है। उसके बाद लेजर पर क्लिक करना है। अब मूव पर क्लिक करना है। आप जितना पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं यहाँ फिल करना है। उसके बाद बैंक पर क्लिक करना है। आप जिस भी मोड से पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उस मोड को सेलेक्ट करना है। उसके बाद अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना है। अब कंफर्म ट्रांसफ़र पर क्लिक करना है। हमारा पैसा सक्सेसफुली ट्रांसफ़र हो गया है। तो दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए।